नमस्कार, स्वागत है आप सभी का इस यूट्यूब चैनल Sarkari Lok पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने passport के appearance यानी कि passport में जो आपका फ़ोटो है उसको चेंज कराने के लिए ऑनलाइन किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, उसकी कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। जुड़ना चाहते हो ऐसी जानकारी पाने के लिए इस चैनल से तो सब्सक्राइब इसको कर दीजिएगा। जैसे आप सब्सक्राइब करोगे राइट साइड में घंटे के निशान आ जाएगा, उसको दबा दीजिएगा और ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। फायदा इसका ये होगा, जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। तो चलो वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। किसी भी सर्च इंजन में आप सर्च कर दीजिए पासपोर्ट सेवा। अब जो सबसे ऊपर रिजल्ट आ रहा है पासपोर्ट सेवा का, इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद passport India dot G O V dot in की ऑफिशियल साइट आपके सामने ओपन होके आ जाएगी। यहाँ से इसको क्लोज कर देते हैं। अब अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन कर रखा है, लॉगिन आप करना चाहते हो तो एग्जिस्टिंग यूजर लॉगिन पे क्लिक करके लॉगिन आप कर लीजिएगा अकाउंट। और अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो सिंपली न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे की तरफ आइएगा और जो भी आपका प्रेजेंट या करंट एड्रेस है उसके अकॉर्डिंग पासपोर्ट ऑफिस अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे आप अपना नाम डाल दीजिएगा, यहाँ पे सरनेम डाल दीजिएगा। अब जैसे अगर आपका नाम है मोहन सिंह गुर्जर तो मोहन स्पेस सिंह यहाँ पे आ जाएगा और गुर्जर यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है ना। इस तरीके से मोहन सिंह और गुर्जर। और अगर आपका नाम सिंपली मोहन गुर्जर है तो मोहन गुर्जर इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। और अगर आपका नाम सिंपली मोहन है तो मोहन इस तरीके से आ जाएगा। उसके बाद जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे आप डाल दीजिएगा और यहाँ पे कैलेंडर में भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे ईमेल आईडी डाल दीजिएगा अपनी। और अगर ईमेल आईडी को ही आप लॉगिन आईडी बनाना चाहते हो सिंपली इस पर क्लिक कर दीजिएगा तो लॉगिन आईडी यहाँ पे आ जाएगी। ईमेल आईडी जो आपने डाली है वो यहाँ पे लॉगिन आईडी आ जाएगी। और अगर आप लॉगिन आईडी डिफरेंट बनाना चाहते हो तो जो भी लॉगिन आईडी आप बनाना चाहते हो वो यहाँ पे डाल के चेक अवेलेबिलिटी पर क्लिक करके अवेलेबिलिटी चेक कर लीजिएगा उसकी। उसके बाद पासवर्ड बना के डाल दीजिए। पासवर्ड किस तरीके से बना के डाल सकते हो वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे अगर आपका नाम है मोहन तो इस तरीके से आप पासवर्ड बना सकते हैं, ठीक है। Upper letter, lower letter, special character, numeric का कॉम्बिनेशन होना चाहिए। इस तरीके से पासवर्ड आप बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड बना के डाल लीजिए और जो पासवर्ड आपने यहाँ पे बनाया सेम पासवर्ड यहाँ पे डालिएगा। उसके बाद हिंट क्वेश्चन सेलेक्ट कर लीजिएगा, यहाँ पे हिंट आंसर डाल दीजिएगा और उसके बाद जो भी आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो हिंट क्वेश्चन, तो हिंट आंसर यहाँ पे डाल दीजिएगा। ये जो कैप्चा वर्ड है इसको यहाँ पे डालिएगा। तो हमने अपनी सभी डिटेल डाल लिया और ईमेल आईडी को लॉगिन आईडी बना रखा है। अब सिंपली रजिस्टर पर क्लिक कर देते हैं।
उसके बाद इस तरीके से आ जाएगा, thank you for registering on the passport Seva portal to activate your account, please click link in the email send to your email ID. तो अब आपको क्या करना है, जो ईमेल आईडी अभी आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम डाली थी तो उसको आप लॉगिन कर लीजिएगा। उसमें एक लिंक आया होगा passport डॉट एडमिन की तरफ से, इस तरीके से लिंक आया होगा, इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। अगर आपके पास ये लिंक नहीं आया है तो थोड़ा वेट कर लीजिएगा, कभी-कभी थोड़ा टाइम बाद ये लिंक आता है। तो इस पे जैसे आपको मिल जाए तो इस पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद इस तरीके से आ जाएगा। इस पेज पे नीचे की तरफ आ जाइए और ये जो लिंक है इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे यूजर आईडी डाल दीजिए, जो आपने रजिस्ट्रेशन में जो लॉगिन आईडी डाली थी ना, यहाँ पे डाल दीजिएगा। चलो मैं आपको दिखा देता हूँ जो यहाँ पे आपने लॉगिन आईडी डाली थी। अगर आपकी आपने ईमेल आईडी ही लॉगिन आईडी बनाई थी तो वो आप वहाँ पे डाल दीजिएगा, और अगर आपने डिफरेंट लॉगिन आईडी बनाई थी तो उसको भी वहाँ पे आप डाल दीजिएगा। जैसे हमने ईमेल आईडी ही लॉगिन आईडी बनाई थी तो ईमेल आईडी यहाँ पे डाल के सबमिट पे क्लिक कर देते हैं। और अगर कोई दूसरी आईडी आपने बनाई थी तो उस आईडी को यहाँ पे डाल के लॉगिन आईडी या यूजर आईडी को यहाँ पे डाल के सबमिट पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद इस तरीके से आपको दिखा देगा और account has been activated successfully. Login करने के लिए click here to login पे क्लिक करें। यहाँ पे भी आप क्लिक कर सकते हो या होम पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। अब यहाँ पे जो एग्जिस्टिंग यूजर लॉगिन है इस पे क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे लॉगिन आईडी या यूजर आईडी डाल दीजिए जो अभी आपने एक्टिवेट की है, और कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे पासवर्ड डाल दीजिएगा, जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया था रजिस्ट्रेशन के टाइम, ये कैप्चा वर्ड यहाँ पे डाल के लॉगिन पे क्लिक करें। अब आपके सामने इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। अब आप यहाँ पे अप्लाई फॉर फ्रेश passport या री इशू ऑफ passport इस पे भी क्लिक कर सकते हो, या यहाँ पे अप्लाई फॉर फ्रेश passport या री इशू ऑफ passport क्लिक इस पे कर दीजिएगा, एक ही बात है। उसके बाद इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पे जो है click here to fill the application form online, इस पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे जो passport टाइप जो है, अप्लाइंग फॉर फ्रेश passport के लिए अप्लाई कर रहे हो या री इशू ऑफ passport के लिए कर रहे हो, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है री इशू ऑफ passport पे। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो ये रीजन पूछेगा कि आप री इशू ऑफ passport क्यों कर रहे हो, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है change in existing personal particular वाला जो बॉक्स है, इस पे जैसे ही क्लिक करोगे तो नीचे की तरफ आइएगा तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा अपीयरेंस। तो फोटो आप चेंज कर रहे हो तो अपीयरेंस वाला जो बॉक्स है इस पर क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है जी। उसके बाद टाइप ऑफ एप्लीकेशन, नॉर्मल में आपको passport चाहिए या तत्काल में चाहिए। नॉर्मल और तत्काल में ये डिफरेंस होता है ये जो नॉर्मल passport एप्लीकेशन होती है इसका पेमेंट कम आ, कम लगता है और जो तत्काल passport एप्लीकेशन होती है इसका पेमेंट ज़्यादा लगता है। दूसरा डिफरेंस ये है कि तत्काल जो passport एप्लीकेशन जो होती है उसमें जो आपको passport मिल जाता है मैक्सिमम केसों में जल्दी passport मिल जाता है तत्काल passport एप्लीकेशन के तहत। और तीसरा डिफरेंस ये है कि नॉर्मल जो passport एप्लीकेशन होती है तो इसमें जैसे ही आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा तो passport ऑफिस में जैसे ही आप डॉक्यूमेंट वेरीफाई करा देते हो, जैसे ही सक्सेसफुली आपका passport ऑफिस में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाता है तो उसके कुछ दिन बाद आपका पुलिस वेरिफिकेशन होता है, पुलिस इंक्वायरी होती है और जैसे ही वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद ही passport का प्रोसेस कंप्लीट होता है, तभी आपको passport बाई स्पीड पोस्ट आपके एड्रेस पे passport भेजा जाता है। वहीं जो तत्काल passport एप्लीकेशन होती है इसमें जो passport मिलता है वो पहले मिल जाता है और जो पुलिस या पी यानी पुलिस वेरिफिकेशन या पुलिस इंक्वायरी जो होती है वो बाद में होती है और इसमें जो है वो प्री में हो जाती है पुलिस वेरिफिकेशन और वहीं इसमें तत्काल के तहत पुलिस वेरिफिकेशन पोस्ट में होती है, यानी कि इसमें पहले होती है और passport बाद में मिलता है। वहीं इसमें passport पहले मिल जाता है और पुलिस वेरिफिकेशन या पुलिस इंक्वायरी जो होती है वो बाद में होती है। उसके बाद आ जाता है बुकलेट टाइप, 36 पेज की बुक आपको चाहिए या 60 पेज की जंबो बुक चाहिए। आपको 36 पेज की से ही आपका काम हो जाएगा तो 36 पेज वाले पे क्लिक कीजिएगा और वहीं अगर आपको 60 पेज की चाहिए तो 60 पेज वाले पे क्लिक कीजिएगा। ठीक है जी, तो इस तरीके से आप इसको कीजिएगा और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करके डिटेल के जो प्रोसेस है उसको कंप्लीट कर लीजिएगा। दोस्तों इसकी प्रोसेस की ऑलरेडी वीडियो हमने अपलोड कर रखी है। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो री इशू ऑफ passport, तो री इशू ऑफ passport की ऑलरेडी वीडियो हमने अपलोड कर रखी है। जब यहाँ पे हमारे इस चैनल पे आओगे ना, नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे आपको वीडियो ऑलरेडी दिख जाएगी। हमने कंप्लीट प्रोसेस बता रखा है री इशू ऑफ passport का। तो यहाँ पे भी आप देख रहे हो आप appearance के लिए अप्लाई कर रहे हो, लेकिन यहाँ पे री इशू ऑफ passport है। तो इसके प्रोसेस की वीडियो हमने अपलोड कर रखी है, यहाँ पे आपको दिख जाएगी। ऊपर की तरफ आओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो रिन्यूअल, रिन्यूअल या री इशू। ठीक है जी, तो यहाँ पे आप डाल दीजिएगा री इशू, री इशू आप डाल सकते हो या रिन्यूअल डाल सकते हो। री इशू हमने यहाँ पे डाल दिया है। तो यहाँ पे जो सबसे ऊपर वीडियो है इसको देख के इजीली आप अप्लाई कर सकते हो। इसमें A to Z complete process हमने इसके बारे में बता रखा है। पूरा प्रोसेस इस वीडियो को देख के आप कंप्लीट कर सकते हो और डॉक्यूमेंटों का भी मैंने इसमें बताया हुआ है। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो आज की आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आज की आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। भी आप पूछना चाहते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं।
passport रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करके डाल दीजिएगा passport. तो जैसे ही passport आप यहाँ पे डालोगे तो passport रिलेटेड जितनी भी वीडियो हमने अपलोड कर रखी है वो सभी यहाँ पे आपको दिख जाएगी, चाहे फ्रेश passport हो, तत्काल हो, छत्तीस पेज जंबो बुक हो, साठ पेज वाली, या जो अलग अलग passport स्टेटस होता है उनका क्या मतलब होता है, passport की अगर आपके पेमेंट पेंडिंग में चली गई या इनिशिएटेड दिखा रहा है तो उसको किस तरीके से वेरीफाई कर सकते हैं, माइनर बच्चों को passport के लिए किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, passport में एड्रेस नेम किस तरीके से चेंज कर सकते हैं, वो सब वीडियो आप यहाँ से देख सकते हैं। और सोशल साइट पर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हो तो अबाउट पर क्लिक करके इस पेज पे नीचे की तरफ आइएगा, सोशल साइट के लिंक भी आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। अगर आप जुड़ना चाहते हो सोशल साइट पे जुड़ सकते हैं। बाकी यहाँ पे भी हमने लिंक ऐड कर रखे हैं सोशल साइट के। और प्लेलिस्ट के थ्रू आप देखना चाहते हो किन किन कैटेगरी से रिलेटेड वीडियो हम अपलोड करते हैं तो वो सब आप यहाँ पे देख सकते हैं। और बाकी जुड़ना चाहते हो ऐसी जानकारी पाने के लिए चैनल से तो सब्सक्राइब इसको कर दीजिएगा। जैसे ही सब्सक्राइब आप करते हो तो राइट साइड में घंटे के निशान आ जाएगा, उसको भी दबा दीजिएगा और ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। फ़ायदा इसका ये होगा जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।